हो गाइस आपके बीच में फिर एक बार मैं आ गया बड़ा भी बहतरीन जादू ले करके ऐसा अनोखा जादू आपने इसको वीडियो कभी नहीं देखा होगा आज देखेंगे और देखेंगे तो कहेंगे दोस्तों इतना कमाल का जादू है कि ये जादू पहले आप उसके बाद फिर मैं इस सिखाता हूं आपको इसका टोटोरियल भी बताता हूं फिर देखिए जादू होआ कैसे तो चलिए तो पहले देख लेते हैं जादू बाध में देखते हैं इसका रहात देख लेते हैं ये जादू तो हलो गाइस आईए हम आपको दिखाते हैं यह बहुत प्यारा सा जादू जो कि जादू नहीं कोहराम है बिल्omi कुल देखियेगा ध्यान से देखियेगा चोर्कि मैं दिखाने वाला हूं अब तक किसी ने नहीं दुखाया होगा दोस्तों क्योंकि ये आपके पास बिल्कुल खाली कटोरा है, कहीं कुछ नहें दोस्तों, ये देखे, इसको मैंने साप भी कर दिया, कटोरा बिल्कुल खाली है, और मेरे पास ये देखी है चावल, आप देख सकते हैं. ये देखे, शाब आपको नजदीक से दिखाँ शाब, ये देखे, ये चावल है, इस तरीके से, को अब ही मैं पकाऊंगा भात, शाब, आप देख सकते हैं, ये चावल है, इसको मैं बगार किसी आग की मदद से, इस चावल को मैं बनाने वाला हूं भात, दोस्तोんとब, इसको चावल को आप ही के सामने मैं यह कटवरे में रख देता हूं और यह किनारे यहीं रख देता हूं दोस्तों इसको अब मैं करूंगा जादू और जादू के जोर से यह बन जाएगा भात तो चल भाईया चल अब लोगों को दिखा दे गिली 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 गिल दोस्तो भात बन रहा है पक रहा है खौल रहा है एकड़ं तयार हो दोस्तो बिना पानी के बिना आग के कच्छे चावल को मैंने भात बना दिया भात दे hitha में बोलते हैं शहरो με कहते हैं पका हुआ चावल दोस्तो तो आप देखिए आपके सामने ये भात बनके तैयार है आप खाएं या लोगों को खिलाएं या किसी और को खिलाएं ये आप देख सकते हैं साहब पूरी तरीके से आप दे बना दिया ये भात ये चावल पग गया मेरा आप देख सकते हैं नजीक से देखने साहब ये भात बनके तैयार हो गया थोड़ा सा चावल ड हलो बैस अब आएए हम इस जादू का रहस्ट बताते हैं आपको यह जादू हुआ कैसे यह आप भी कर सकते हैं इसमें क्या-क्या सामान लगता है यह पहले मैं आपको इस जादू को दिखाने के लिए सबसे पहले तो एक गिलास आपको चाहिए गिलास भी नहीं चाहिए गिलास तो अभी मैं आपको दिखाने के लिए एक कटोरा चाहिए थोड़ा सा चावल चाहिए और एक स्लेस पाउडर चाहिए दोस्तों यह कटोरा है जादू ही कटोरा दे गाल लिया, तो अब यह कटोरा खाली हो गया, लेकिन दोस्तों, यह ज़ाधी कटोरा है, इसमेज एक सुराथ इधर से होता है, देखिये दोस्तों, जब मैं इसको यहां से यह छोड दिखिये आभी तो इसमें कुछ नहीं ना, लेकिन यह यहां सुराथ दबावगत, जब इस पानी आ जाता है अब आपको दिखता नहीं है पानी तो उस कटोरे में आ गया चावल मैंने डाला लेकिन चावल के साथ साथ थोड़ा सा मैंने यह पाउडर आता मिलता है जो मैजिक साफ होती है थोड़ा साइज मैंने पहले से पाउडर मिला रखा था दोस्तो इस तरीके से और आपको दिखाया चावल, चावल को इस तरीके से दिखा के, इस तरीके से इसमें डाल दिया, जबकि वो देखने में क्या था, कि खाली कटोरा था, लेकिन पानी उसमें आटोमेटिक आ गया दोस्तो, अब यह जब यह पाउडर उसमें साथ साथ जम जाता है, तो आटोमेटिक लगता है कि भात बन गया, जबकि चावल पकता नहीं है, दोस्तो आप देख सकते हैं, यह पूरी तरीके से भात बन के तैयार हो गए, यह देखिए पूरी तरह पका हुआ चावल तयार हो गया दोस्तों यह इस फिलिप का राज है इस मैजिक का राज है दोस्तों यह जादू आपको कैसा लगा अच्छा लगा हो सो एक लाइक बनता धन्यवाद